Hello students, in this session of electronic measurement 1, we are going to discuss about series type ohmmeter. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ohm meter होता क्या है। किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट का रेजिस्टेंस और कंटिन्यूटी को मेज़र करने के लिए हम लोग जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं उसको हम लोग ohm meter कहते हैं। ओके, ohm meter का जो यूज़ है हम लोग किसी कंपोनेंट का भी रेजिस्टेंस या कंटिन्यूटी को मेज़र करने के लिए कर सकते हैं। ओके, ohm meter जो है दो वर्ड के कॉम्बिनेशन से बना है, ओम एंड मीटर, जो कि रेजिस्टेंस को मेज़र करता है। माइक्रो ohm meter जो है लो रेजिस्टेंस को मेज़र करता है और मेगा ohm meter जो है हाई रेजिस्टेंस को मेज़र करता है किसी भी सर्किट का। ohm meter जो है लेस एक्यूरेट है बट ये जो है काफ़ी कन्वीनियंट है। ओके, तो this is all about ohm meter. अब हम लोग देखते हैं ohm meter कितने तरह का होता है। तो ohm meter जो है दो तरह का होता है, एक series type ohm meter और दूसरा होता है shunt type ohm meter. तो इस सेशन में हम लोग देखेंगे series type ohm meter. तो series type ohm meter में क्या होता है कि जब कोई अननोन वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस किसी भी ohm meter के सीरीज़ में अगर कनेक्टेड हो, ठीक है, तो वहाँ उसको हम लोग क्या कहते हैं, series type ohm meter कहते हैं। और ये जो है यहाँ पर सर्किट डायग्राम है series type ohm meter का। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो एक आर एक्स जो है ए और बी टर्मिनल के अक्रॉस, ए टर्मिनल और बी टर्मिनल के अक्रॉस जो अननोन रेजिस्टेंस लगा हुआ है, आर एक्स अननोन रेजिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पर ई जो है वो इनपुट, ई जो है बैटरी है, आर वन क्या है एक लिमिटिंग करंट लिमिटिंग रेजिस्टर है और are to क्या है ज़ीरो सेटिंग रेजिस्टेंस है और यहाँ पर एक पीएमएमसी गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है। तो हम लोग यहाँ पर ये देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो है एक ही पीएमएमसी का यूज़ जो है हम लोग ohm meter की तरह कर रहे हैं। और प्रीवियसली हम लोगों ने जाना था कि पीएमएमसी का यूज़ एम मीटर और वोल्ट मीटर की तरह कैसे करते हैं, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पीएमएमसी का यूज़ जो है वो हम लोग ohm meter की तरह कैसे करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को डिस्क्रिप्शंस दिखेगा कि आर एक्स का जो वैल्यू है इसको हम लोगों को मेज़र करना है और ये जो है शंट में लगा रहता है। Are to जो है आपका ज़ीरो एडजस्टिंग रेजिस्टेंस है उसके शंट में लगा हुआ रहता है। ओके, और आर वन जो है, आर वन, आर एक्स और जो पी एम सी है वो आपस में क्या है, सीरीज में कनेक्टेड होता है। Okay, as shown in below figure, it is clear from this figure. अब जैसे ही हम लोग जो है आर एक्स को इनपुट करते हैं, आर एक्स को कनेक्ट करते हैं ए बी टर्मिनल से, तो यहाँ पर दो कंडीशंस जनरेट होती हैं। ओके, दो कंडीशंस जनरेट होती हैं कि आर एक्स का वैल्यू नहीं मेज़र करने के लिए। तो उस कंडीशन के हेल्प से हम लोग जो है किसी भी ohm meter को कैलिब्रेट करते हैं। ohm meter के स्केल को क्या करते हैं, कैलिब्रेट करते हैं, एक किसी एक स्टैंडर्ड वैल्यू पे सेट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि ए बी टर्मिनल का जो लेफ्ट साइड है this is the ohm meter और राइट साइड जो है वो जो है क्या है, अननोन रेजिस्टेंस का साइड है। ओके, तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं calibration of scale of series ohm meter. तो सबसे पहला कंडीशन देखते हैं कि जब आर एक्स का वैल्यू ज़ीरो होगा, आर एक्स का वैल्यू ज़ीरो होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि ए बी टर्मिनल जो है क्या होगा, शॉर्ट सर्किटेड होगा। कैलिब्रेशन के लिए हम लोग देख सकते हैं कि दो कंडीशंस होता है। पहला जो है कैलिब्रेशन में आर एक्स का वैल्यू अगर हम लोग ज़ीरो रखते हैं तो ए बी क्या होगा, शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगा। ओके, ए बी जब शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगा तो इस पाथ से क्या होगा कि मैक्सिमम करंट यहाँ से फ्लो होगा और मीटर का डिफ्लेक्शन जो है मैक्सिमम होगा। मैक्सिमम करंट फ्लो हो, मीटर का डिफ्लेक्शन क्या होगा, मैक्सिमम की तरफ हो, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होगा और वो डिफ्लेक्शन क्या होगा, ज़ीरो इंडिकेट करेगा। It is clear from this. यहाँ पे पहला कंडीशन में देखेंगे जब आर, आर एक्स का वैल्यू ज़ीरो होता है तो टर्मिनल ए बी जो है शॉर्ट सर्किटेड हो जाता है और मीटर करंट जो है डिवाइड होता है आर वन और are to के बीच में डिवाइड होता है। ओके, अब हम लोग जो है are to जो है वेरिएबल रेजिस्टेंस है, जिसको हम लोग ज़ीरो सेटिंग रेजिस्टेंस भी कहते हैं, उसको हम लोग इस टाइप से वेरी करते हैं, उसका वैल्यू हम लोग इस टाइप से वेरी करते हैं ताकि जो है सारा मैक्सिमम करंट जो है वो आर वन से फ्लो करे। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि फुल स्केल, स्केल जो है हमारा वो फुल डिफ्लेक्शन शो करेगा, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन शो करेगा, जो कि ज़ीरो रिप्रेज-, ज़ीरो ओम रिप्रेजेंट करेगा। ओके, तो इसमें हम लोग फिर से इसको रिपीट करते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि जब आर एक्स का वैल्यू ज़ीरो होता है तो ए बी टर्मिनल हमारा क्या होता है, शॉर्ट सर्किटेड हो जाता है। This value is, This value is R X is equal to zero, तो ए बी क्या हो जाता है, शॉर्ट सर्किटेड हो जाता है। उस कंडीशन में होता है कि हमारा जो करंट डिवाइड होता है, यहाँ से जब करंट फ्लो होता है इस डायरेक्शन में, तो करंट जो डिवाइड होगा वो यहाँ और यहाँ करंट डिवाइड होता है आर वन और आर टू में। बट हम लोग जो है आर टू को इस तरह से वेरी करते हैं कि सारा करंट जो है, मैक्सिमम करंट जो है वो आर वन से फ्लो हो और यहाँ पर इस डायरेक्शन में मैक्सिमम डिफ्लेक्शन हो सके। ओके, तो उस कंडीशन में जब मैक्सिमम डिफ्लेक्शन शो करता है तो वो जो है इंडिकेशन किसका होगा, ज़ीरो ओम का इंडिकेशन होगा। अब हम लोग दूसरा कंडीशन देखते हैं, जब आर एक्स का वैल्यू इनफाइनाइट हो जाता है तो ए बी क्या होता है, ओपन सर्किटेड हो जाता है और आर वन करंट, आर वन से कोई भी करंट फ्लो नहीं करता है। तो उस कंडीशन पर जो है हमारा डिफ्लेक्शन जो है ज़ीरो डिफ्लेक्शन शो करता है, दैट मीन्स नल शो करता है, कोई भी डिफ्लेक्शन वहाँ पर नहीं आता है। और उस नो डिफ्लेक्शन या नल डिफ्लेक्शन को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इनफाइनाइट से रिप्रेजेंट, इनफाइनाइट ओम से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसी दो कंडीशन से, इसी दो केसेस के हेल्प से जो है हम लोग different value of R X को मेज़र कर सकते हैं। ओके, अलग अलग डिफ्लेक्शन पर हम लोग जो है वैल्यूज़ को मेज़र कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर एक सीरीज ohm meter का जो कैलिब्रेशन स्केल है, यहाँ पर जो इंडिकेशन होता है तो ज़ीरो ओम और इनफाइनाइट ओम अलग अलग एंड पर होता है। जैसे जब हमारा जो है रेजिस्टेंस डिफ्लेक्शन मैक्सिमम होगा तो हम लोग यहाँ पर जो है ब्लो फिगर में देख सकते हैं, series type ohm meter का स्केल देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे कि राइट हैंड साइड में हमारा ज़ीरो ओम इंडिकेशन है और लेफ्ट हैंड साइड में जो है हमारा क्या है, इनफाइनाइट इंडिकेशन है। ohm meter जो है हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस को यूज़ कर, मेज़र करने में काफ़ी यूज़फुल होता है। अब यहाँ पर हम लोग यहाँ से इस स्केल से हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि जब हम लोग अननोन रेजिस्टेंस को सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं सर्किट के साथ, तो देखेंगे कि जब हाई रीडिंग आता है, हाई हाई रीडिंग आएगा तो हमारा जो है लेफ़्ट साइड में पॉइंटर डिफ्लेक्ट करेगा। दैट मीन्स के वहाँ पर जो है करंट का जो फ्लो होगा वो मिनिमम होगा। और जब हमारा जो है लो इसके लो रेजिस्टेंस जनरेट होता है तो हमारा क्या होता है कि हमारा पॉइंटर जो है वो राइट साइड में डिफ्लेक्ट करेगा, ताकि इससे हम लोगों को ये पता चलता है कि हमारा जो है करंट का वैल्यू क्या है, हाई है। ओके, तो this is all for today session. Thank you.